रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। गाँव में अचानक बीमार हुए 60 से ज्यादा लोग, खोलना पड़ा अस्थायी अस्पताल, वजह जानकर हैरान करने वाली खबर। मरखेड़ा गुलाब गाँव में दूषित खान पान से करीब 60 लोग बीमार हो गए। लोगों को उल्टी दस्त की शिकायत होने पर प्रशासन ने गाँव में आनन फानन में अस्थायी अस्पताल की व्यवस्था की है। साथ ही CMHO doctor Dinesh Khatri, SDM Saurabh Mishra, Dinesh Gupta, तहसीलदार एस आर देशमुख ने गाँव का दौरा किया। गाँव में डॉक्टर तैनात किए गए। बेगमगंज के मरखेड़ा गुलाब के गाँव में कई लोगों को उल्टी दस्त की शिकायत के चलते हड़कंप मच गया। ग्रामीणों का कहना है कि गाँव में करीब 60 से ज्यादा लोग बीमार हैं। प्रशासन का कहना है कि 17 लोग उल्टी दस्त से पीड़ित हैं, वहीं पर करीब 40 लोग मौसमी बीमारी से पीड़ित हैं। खबर मिलते ही प्रशासन ने गाँव में अस्थायी अस्पताल की व्यवस्था करने के साथ साथ बीमार लोगों को बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज सागर, शासकीय सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सुल्तानगंज भर्ती कराया है। एसडीएम सौरभ मिश्रा ने गाँव का दौरा किया। उनका कहना है कि गाँव के कुएँ का दूषित पानी के कारण लोगों के बीमार होने की आशंका है, जिसे बंद कर दिया गया है। कुएँ के पानी का सैंपल जांच के लिए भेजा गया है। फिलहाल गाँव में डॉक्टर तैनात कर दिए गए हैं, जो बीमार लोगों का इलाज कर रहे हैं और घर-घर जाकर लोगों की तबीयत का हालचाल जान रहे हैं। फिलहाल गाँव में पानी की व्यवस्था के लिए अलग से टैंकर भेजे जा रहे हैं और गाँव के साफ कुएँ को बोर से पानी की सप्लाई की जा रही है। हम आपको बता दें, पहले भी एक ही मोहल्ले के करीब 17 लोग डायरिया बीमारी की चपेट में आए थे। गाँव में करीब 40 से ज्यादा लोग मौसमी बीमारी की चपेट में हैं, जिनका उपचार जारी है। गाँव में डायरिया के प्रकोप की खबर लगते ही स्वास्थ्य विभाग सक्रिय हो गया। सुबह जिला एवं ब्लॉक प्रशासन गाँव पहुँचा, जहाँ उन्होंने आंगनबाड़ी भवन में अस्थायी अस्पताल में इलाज कर रहे लोगों से मुलाकात की। वहीं स्वास्थ्य, राजस्व, पंचायत, ग्रामीण विकास, महिला बाल विकास विभाग की संयुक्त टीम ने भी गाँव के घर-घर जाकर लोगों के बीमार होने की जानकारी जुटाई जा रही है। और बी न्यूज आपसे अपील करता है कि ये बारिश के दिन जाने के पहले पानी हो जाता है कुओं का गंदा, बोर से भी पानी निकलता है गंदा, इसलिए जो पानी आप लोग पीते हैं उसे गर्म करें, फिर ठंडा करें और उसे छान कर पिएं। हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट।